आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने question की photo खीचो उसे crop करो और तुरंत वीडियो solution पाओ डाउनलोड नाओ इसका structure होता है CH3, CH2, COOH इसको हम लिख सकते हैं C2H5, COOH इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं तो प्रोपानोग आसिद में यह जो acid group होता है कर्बॉक्सिदिक आसिद ग्रूप जो होता है इसको अगर हम कोई भी मतलब कोई भी कर्बॉक्सिदिक अगर होता है इसको अगर हम ऐमोनिया के साथ heat करते हैं अगर हम ऐमोनिया के साथ heat करते हैं तो यहाँ पर क्या होता है यहाँ पर water elimination होता है यहाँ पर water elimination होता है and form होता है amide and form होता है amide C double bond O NH2 यह form होता है ऐमोनिया के साथ इसको हमें heat करना करता है तब जाके यह amide linkage फॉर्म होता है तो जब भी हम propanoic acid के साथ भी ammonia का reaction करवाएंगे तो क्या फॉर्म होगा propanoic acid यानि की C2H5COOH इसके साथ अगर हम ammonia का reaction करवाता है तो यहाँ पे फॉर्म होगा C2H5COONH2 यह amide फॉर्म होगा यहाँ पे तो अगर हम option check करेंगे तो option 3 is the right one option 1 ठीक नहीं है यहाँ पे CH3CO है यहाँ पे total 3 carbon है amide जो है यहाँ पे total 3 carbon है but option 1 पे 2 carbon है तो इस रॉम option 2 पे ammonium salt दिखा रहा है अगर हम ammonium hydroxide की साथ acid का reaction करवाते हैं तो हमें ammonium salt मिलता है and option 4 is also another ammonium salt which is also not right so that's why option 3 is the right one classic studio से लेके need IIT जेही means और advance के लेवल तक 10 मिलियन से जादा स्टुडेंट्स का भर हो सा आज जी डाउनलोड करें डाउटने टाप यह WhatsApp कीजे अपने डाउट्स 8444 पर